जय माता जी students, welcome to our YouTube channel Dhyan Commerce, the key of success.
जय माता दी स्टूडेंट्स। बच्चों एक्सरसाइज थ्री पॉइंट फोर में लास्ट टाइम हमने फॉर्मूलाज ऑब्जर्व की थी एंड थ्री पॉइंट फोर के दो एग्जांपल्स देखे थे जिसमें ungroup data and discrete data का ऑब्जर्व किया था। आज हम देखने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट, यानी कि कंटिन्यूअस डेटा जब भी दिया जाता है, इंटरवल्स दिए जाते हैं, तब कैसे करना चाहिए काम। तो प्रोसेस ऑलमोस्ट वही है। सबसे पहले तो आपको जो भी फ्रीक्वेंसी दी गई है हमें उसकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी फाइंड करनी होती है, जिसे हम सी एफ आई कहते हैं या सी एफ कहते हैं। फिर जो काम हम कर रहे हैं अब तक वही करना है, मगर अब क्लास ढूंढने पड़ेंगे। चार हिस्से हमारे पास है, चारों की चारों चीजें इसके अंदर हमें ऑब्जर्व करने मिलेगी। ठीक है, सबसे पहले cumulative frequency five plus eighteen twenty three plus करते हैं forty seven, fifty four, fifty nine and sixty. तो n is nothing but sigma F I which is equal to sixty. सबसे पहला काम जो हमें करना है बच्चों वो है हमारा मीडियन। मीडियन ढूंढने के बारे में कहा गया है, तो सबसे पहले फॉर्मूला मेंशन करते हैं जब भी हम ढूंढते हैं तब, और इंटरप्रिटेशन भी बोला है उन्होंने, m will be L plus, ध्यान रखना है n by two. आगे जो भी फॉर्मूला हमने यूज की ungroup data and discrete data में, वहां पे n plus one by two, n plus one by ten, n plus one by hundred दोनों में होता था। ठीक है, जहां पे n अलग अलग हो सकते थे, मगर जब भी कंटिन्यूअस डेटा हो तब इस जगह पे n by two, फिर क्यू थ्री है तो three n by four, D eight है तो eight n by ten, P sixty two है तो sixty two n by hundred, उस तरह से हम कैलकुलेशन करेंगे। तो फॉर्मूला में थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब इन सभी पार्ट के लिए सबसे पहले क्लासेस फाइंड करने होंगे। तो सबसे पहला हम ढूंढने वाले हैं मीडियन क्लास। मीडियन क्लास यानी हमने लिखवाया है आगे that class having, जो यहाँ पे आप कर रहे हो n by two observation. Book के अंदर इन सी एफ आई ब्रैकेट में वो लिखते नहीं है, लास्ट में लिखते हैं कि referring to the column of C F. ठीक है, हम ब्रैकेट में लिखते हैं ताकि पहले से ही पता रहे। और n क्या है हमारा, तो n is sixty, तो सिक्सटी बाय टू यानी थर्टीएथ ऑब्जर्वेशन, और वो आपको ऑब्जर्व करना है सी एफ आई में अप टू थर्टी। ठीक है, up to five, up to twenty, thirty, up to thirty include होगा फोर्टी सेवन में। उसके सामने जो क्लास है वो होगा हमारा मीडियन क्लास। बच्चों खास ये याद रखना है इसके अंदर कि क्लासेस हमारे पास एक्सक्लूसिव है या इंक्लूसिव।
यहाँ पे देख सकते हैं प्रीसीडिंग क्लास की अपर लिमिट, इस क्लास की lower limit, if they are exactly same then it is exclusive classes, ठीक है, एक्सक्लूसिव फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। तो L हमने बोला था लोअर बाउंड्री पॉइंट यहाँ पे होगा, अगर यहाँ वन नाइंटी नाइन है यहाँ टू हंड्रेड है तो हम उसे एक्सक्लूसिव में कन्वर्ट करेंगे और L उनकी एवरेज निकाल के ढूंढते हैं। फिलहाल इस सब में तो टेंशन नहीं है, सीधा ही मिलेगा L। What is C F? हमने बोला था जो क्लास है हमारा मीडियन क्लास उसके प्रीवियस क्लास की C F की वैल्यू, यानी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में C F होगा हमारा twenty three. What is F? तो जो हमारा क्लास है उस क्लास की मीडियन क्लास की फ्रीक्वेंसी, यानी कि वो है twenty four. And what is C? C is the class length for the median class. कभी कभी ओपन एंडेड क्लासेस होते हैं, अलग अलग क्लास लेंथ वाले क्लासेस होते हैं, तो मीडियन ही ऐसी एवरेज है जो हमें मिल सकती है। इसके अलावा हमें प्रॉब्लम थोड़ा सा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे C है वो है हमारा एग्जैक्टली वन हंड्रेड। तो M के बारे में हम कह सकते हैं, फॉर्मूला मेंशन कर ही चुके हैं हम, m is equal to L यानी two hundred plus n by two, n by two हम यहाँ पे ढूंढ चुके हैं थर्टी माइनस सी एफ यानी twenty three upon twenty four into one hundred, ठीक है। So two hundred plus thirty minus twenty three यानी seven upon twenty four into hundred. तो कैलकुलेटर का इस्तेमाल करना पड़ेगा और हम काम कर सकते हैं, ठीक है। तो डिवाइड करते हैं बाय ट्वेंटी फोर से, तो it will be twenty nine point one six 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 होता है, तो हम उसे लिखेंगे एज वन सेवन। सो हमारा मीडियन जो है m वो हमें मिल चुका है यहाँ पे two hundred twenty nine point seventeen. अब डिस्टेंस ट्रैवल है तो लिखना है किलोमीटर, ठीक है। और इंटरप्रिटेशन कैसे करेंगे, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि distance of fifty percent of days, sorry travelling of, travelling का डेटा दिया गया है, travelling of fifty percent of days is two twenty nine point seventeen kilometre और लेस, या इसे आप ऐसे भी लिख सकते हो is to is maximum two twenty nine point seventeen kilometre. लिखने का तरीका कोई भी हो सकता है। Travelling of fifty percent of days, fifty percent of days में आप कितने किलोमीटर ट्रैवल कर चुके हो, two twenty nine point seventeen kilometre. तो ये जो मिला वो मिला हमें हमारा मीडियन। सेम इसी तरह से अब हम क्यू थ्री की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, थर्ड क्वार्टाइल, ठीक है। क्यू थ्री यानी L यहाँ पे होगा three n by four minus C F upon F into C, ठीक है। अब ये एरो मैं हटा देता हूँ ताकि नेक्स्ट हमें समझाना है हमें हिस्सा, तो उसमें आपको हेल्प रहे, ठीक है। तो इसके लिए ढूंढना पड़ेगा हमें क्यू थ्री क्लास, यानी लिख सकते हैं हम class having three n by fourth observation Again समझना है इन सी एफ I, ठीक है। तो क्लास हैविंग थ्री इंटू हमारे पास वैल्यू है sixty divided by fourth observation. तो कैलकुलेटर का इस्तेमाल करके अगर हम कहते हैं so that will be one eighty divided by four कहते हैं, तो it is forty five, ठीक है, it is forty fifth observation. So forty five is included again in forty seven, almost same आया, सभी value L C F F C सब कुछ सेम आएगा, सिवाय यहाँ पे थर्टी था वहां पे फोर्टी फाइव आया, ठीक है। तो फोर्टी फाइव आया तो the Q three class third quartile is, उसका क्लास होगा two hundred to three hundred and L again लिखने वाले हैं टू हंड्रेड, सी एफ यानी ऊपर वाले क्लास की क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, एफ यानी frequency of the class and C will be again hundred. तो Q three की वैल्यू हमें मिलेगी L यानी टू हंड्रेड प्लस, यहाँ पे ध्यान रखना है forty five minus twenty three upon twenty four into one hundred, so this is two hundred plus twenty two होगा, ठीक है। सो यूजिंग the calculator, ठीक है, तो twenty two hundred into hundred divided by twenty four, तो कह सकते हैं ninety one point six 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 आ रहा है, तो हम लिखेंगे दो डिजिट में ninety one point six seven, so it will be two ninety one point six seven kilometres, ठीक है। So seventy five percent of the observations जो है वो हम कह सकते हैं travelling of seventy five percent of days is two ninety one point six seven kilometre और लेस। तो दो चीजें हुई, अभी मुझे बोर्ड रब करके दूसरा पार्ट करना होगा, तो बाकी के दो पार्ट अभी हम ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो अब देख लेते हैं तीसरा पार्ट यानी डी एट अब हमें चाहिए। डी एट यानी एट्थ डेसाइल, फॉर्मूला का काम सेम है, eight N by ten minus C F upon F into C. Bracket खास करना बच्चों। अब हमें चाहिए क्लास ढूंढना पड़ेगा, डी एट क्लास यानी class having eight N by tenth observation. Again समझने के लिए लिख रहे हैं इन सी एफ, बाकी ना लिखो तो भी चलता है। तो लिखने वाले हैं हम class having eight into N, N यानी sixty by ten, so it is forty eighth observation.
So forty eight observation forty seven में नहीं होगा, ध्यान रखना है। Forty eight observation will be included up to fifty four में, फोर्टी सेवन तक यहाँ पे है, फोर्टी एट इसमें आएगा, क्लास होगा three hundred to four hundred and काम प्रोसीजर वही है, L will be three hundred, lower limit, lower boundary point sorry, and C F यानी फिफ्टी फोर के ऊपर वाली वैल्यू यानी now forty seven, F will be the frequency of the class that is given as seven and C is the class length which is hundred again, three hundred to four hundred, right. So we are putting the values, हम वैल्यू रख देते हैं। L हमारे पास है three hundred plus N by eight N by ten यानी फोर्टी एट मिला हमें, minus forty seven divided by seven into hundred, so three hundred plus this is one by seven into hundred, ठीक है। तो अगेन कैलकुलेटर का इस्तेमाल करना है, शर्माने की जरूरत नहीं, कैलकुलेटर यूज करोगे तो एग्जैक्ट आपको आंसर मिल पाएगा। So three hundred plus fourteen point two eight five seven है, तो I am writing it only two eight. Next third digit अगर फाइव से ज्यादा हो तो राउंड ऑफ कर सकते हो आप। So this is three one four point two eight kilometre. तो यहाँ पे हम कह रहे हैं कि एट डी एट है यानी एटी परसेंट, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि travelling of eighty percent of days will be two three one four point two eight kilometre और लेस, ठीक है। Eighty percent of days will be less than और equal to three one four point two eight भी आप लिख सकते हो, it is okay, ठीक है। अब लास्ट कैलकुलेशन करनी है बच्चों, सो आपको फॉर्मेटिंग अब पूरा समझ में आ गया होगा कैसे करते हैं हम काम। सो फाइनली पी सिक्सटी टू अब हमें ढूंढना है। पी सिक्सटी टू की फॉर्मूला होगी हमारी, that is L plus sixty two N by hundred minus C F, ये खास ध्यान रखना है, खाली बदलता ये हिस्सा है, अपॉन एफ इंटू सी, ठीक है। तो सबसे पहले पी सिक्सटी टू क्लास ढूंढ लेते हैं हम, यानी class having sixty two N by अब आएगा हंड्रेड था ऑब्जर्वेशन, खास ध्यान रखना है बच्चों, प्रैक्टिस जरूरी रहती है एग्जांपल्स की, खाली देखोगे एग्जांपल्स तो कष्ट ही होगा, लिख के करने पड़ते हैं sum. Statistics is a subject of calculation. So class having हम कहते हैं sixty two into sixty divided by hundred, ठीक है। तो यूज करना पड़ेगा calculator again. So sixty two into sixty divided by one hundred, तो आंसर मिल रहा है thirty seven point two. So thirty seven point two तो ऑब्जर्वेशन, और वो ऑब्जर्व कर रहे हैं थर्टी सेवन किधर इंक्लूड होगा, अगेन होगा फोर्टी सेवन पे, अप टू फोर्टी सेवन में, यानी इसमें भी क्लास होगा again two hundred to three hundred and lower boundary point यानी टू हंड्रेड।
ऊपर वाली वैल्यू सी एफ आई की, सी एफ की वैल्यू होगी हमारी यानी ट्वेंटी थ्री, एफ होगा इसकी value frequency and C again one hundred. So P sixty two value रख देते हैं two hundred plus thirty seven point two minus twenty three divided by twenty four into one hundred. So that is fourteen point two minus twenty four into one hundred. <clears throat> So using the calculator again, <clears throat> fourteen point two into one hundred divided by twenty-four. So <clears throat> ये हमें मिल रहा है fifty nine point one six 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 है, तो सेवन लिख रहे हैं, so two fifty nine point seventeen होगा हमारा पी सिक्सटी टू। तो बच्चों पी सिक्सटी टू मिल चुका है हमें, यानी यहाँ पे हम कह सकते हैं that final interpretation travelling of sixty two percent of days will be two fifty nine point one seven kilometre और लेस। ठीक है, तो इस तरह से आप ये काम कर सकते हो। पीछे किलोमीटर किलोमीटर जरूर लिखना है। इसके बाद बच्चों एक और हम सम देखने वाले हैं जिसके अंदर हमें ये परसेंटाइल, डेसाइल्स, मीडियन का पार्ट ऑब्जर्व करने का मौका मिलेगा। तो नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं हम। तो बच्चों अब ऑब्जर्व कर लेते हैं हम एक्सरसाइज नंबर थ्री में सेक्शन ई जो है उसका सम नंबर थ्री। दो क्वेश्चन हमें करने हैं जिसके अंदर पहला है Q one and D four find करना है। दो पार्ट पूछे यहाँ पे। तो सबसे पहले तो as we know that positional averages में हमें फाइंड करना होता है cumulative frequency. So cumulative frequency जिसे हम सी एफ आई कहते हैं, फ्रीक्वेंसी यानी एफ आई, काम वही है, टोटल करना है नाइन प्लस सेवनटीन यानी twenty six, twenty six plus thirty two यानी fifty eight, fifty eight plus twenty four that is eighty two plus ten ninety two, ninety seven and one hundred. तो n जो है वो हमें हंड्रेड मिल चुका है बच्चों। क्वेश्चन में पहला पूछा है फर्स्ट क्वार्टाइल ढूंढना है हमें, फर्स्ट क्वार्टाइल यानी क्यू वन। तो एज यूजुअल अभी जो हमने काम किया वही है, खाली यहाँ पे इंटरवल जो है वो इंक्लूसिव क्लासेस दिए गए, तो वो थोड़ा नया पार्ट है जो ऑब्जर्व करना है। फिर हमारा ये सेक्शन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा पूरा पोजिशनल एवरेजेस का। तो L plus N by four minus C F upon F into C. तो सबसे पहले हम ढूंढेंगे क्यू वन क्लास, यानी लिखेंगे हम कि class having N by fourth observation. Again observe करना है इन सी एफ आई, ठीक है, तो समझने के लिए लिख रहे हैं in C F I. So class having N यानी हंड्रेड बाय फोर यानी ट्वेंटी फिफ्थ ऑब्जर्वेशन। सो काम एकदम सिंपल है, खाली L के लिए यहाँ पे नया हिस्सा है, ट्वेंटी फाइव इंक्लूड होगा अप टू ट्वेंटी सिक्स में, यानी इंटरवल होगा थर्टी टू थर्टी फोर। अब <clears throat> जब ये क्लास दिया जाए तो as we know that it is inclusive frequency distribution, तो या तो इस क्लास को आपको कन्वर्ट करना चाहिए इंक्लूसिव में से एक्सक्लूसिव में, या हम दूसरा पार्ट यूज कर सकते हैं, we can just find lower boundary point. Lower boundary की पॉइंट की फॉर्मूला चैप्टर टू के अंदर आ चुकी है कि जो भी क्लास है उस क्लास की lower limit plus upper limit of the preceding class divided by two, यानी we should find it as twenty nine plus thirty by two यानी ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव। बस ये खाली नया है, इसके लिए हम ये पूरा सम ऑब्जर्व कर रहे हैं। Then C F होगा उसके ऊपर वाले क्लास की frequency, cumulative frequency, frequency of the class is seventeen and C class length है। इंक्लूसिव क्लास होता है तो क्लास लेंथ कैसे गिनना है, तो thirty and thirty four both are included, that is why this class is known as inclusive class. Thirty, thirty one, thirty two, thirty three, thirty four, five होगा, या आप वैसे लोअर लिमिट से भी जान सकते हो twenty five, thirty, thirty five या twenty nine, thirty four. In short C क्या होगा फाइव। सो क्यू वन की वैल्यू अब हम रख सकते हैं, so twenty nine point five plus n by four, twenty five minus C F यानी nine divided by seventeen into five. So twenty nine point five plus <clears throat> this is sixteen upon seventeen into five. तो अब हमें जो है कैलकुलेटर यूज करना पड़ेगा हमारा, ठीक है, और उसके हिसाब से हमें आंसर मिल पाएगा, ठीक है। Sixteen into five divided by seventeen, so it is four point seven zero five eight है, so we can write it as four point seven zero, ठीक है। सो सेवन वन लिखो तो भी कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होता, ठीक है। Plus twenty nine point five करेंगे, सो आंसर होगा thirty four point two zero. So first quartile जो है उसकी वैल्यू हमें मिली thirty four point twenty. L वाला पार्ट खाली नया है, बाकी सब सेम है। अब हम दूसरी वैल्यू जो ढूंढनी है that is our D four, जिसे हम कहते हैं fourth decile. So D four is equal to L plus we know that four n upon ten आएगा यहाँ पे, minus C F upon F into C. और इसके लिए हमें ढूंढना होगा डी फोर क्लास, ठीक है, यानी हम लिख सकते हैं क्लास हैविंग, ध्यान से four n by tenth observation, और देखेंगे इसे अगेन समझने के लिए हम लिखते हैं in C F I cumulative frequency, ठीक है। So class having four into hundred divided by ten, so it is fortieth observation.
So fortieth observation, forty include कहाँ पे होगा, तो forty is included in up to fifty eight में, इसमें तो फिफ्टी एट के सामने वाला क्लास यानी it is nothing but thirty five to thirty nine, और L जो है उसके लिए थर्टी फाइव ऊपर वाले क्लास की upper limit thirty four plus thirty five by two, that will be thirty four point five. Cumulative frequency जो हमें चाहिए C F, that will be the preceding value, उसके पहले के क्लास की value. Frequency of the class होगा thirty two and C again होगा फाइव। सो हमें डी फोर की वैल्यू मिलने वाली है thirty four point five plus four n by hundred यानी फोर्टी होगा ये, माइनस सी एफ यानी छब्बीस डिवाइडेड बाय एफ यानी thirty two into five. So thirty four point five plus fourteen होगा, fourteen upon thirty two into five. So by using calculator, हम कैलकुलेटर यूज कर सकते हैं, that is fourteen into five divided by thirty two, वो मिलेगा हमें two point one eight seven, यानी उसे हम लिख सकते हैं टू पॉइंट वन नाइन कह सकते हैं। So two point one nine plus thirty four point five करते हैं तो वो हमें मिलेगा thirty six point sixty nine. तो ये हमें मिल गया हमारा डी फोर, ठीक है। सो, ये जो है थर्टी फोर पॉइंट ट्वेंटी, उसे हम यूनिट लिखना पड़ता है, हमें बैग्स लिख सकते हैं, नंबर ऑफ बैग्स, एंड ये होगा बैग्स। प्रैक्टिकली थर्टी फोर बैग्स हो सकता है और यहाँ पे हम कह सकते हैं थर्टी सेवन बैग्स। तो यहाँ पे हमने नया हिस्सा कौन सा ऑब्जर्व किया, तो बच्चों एल यानी लोअर बाउंड्री पॉइंट में जब इंक्लूसिव क्लास हो तब थोड़ा सा ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो ऑलमोस्ट जो है हमारे चारों के चारों मेजर्स ऑफ पोजिशनल एवरेज जो है, मेजर्स ऑफ टेंडेंसी में, सेंट्रल टेंडेंसी में पोजिशनल एवरेजेस जो है उनको हमने ऑब्जर्व कर लिया है। प्रैक्टिस के लिए बहुत सारे समय जो कि आप कर सकते हो, ठीक है। तो इस सेक्शन को हम कंप्लीट कर रहे हैं। अब थ्री पॉइंट फोर में एक दो एग्जांपल और भी है जो कि आप प्रैक्टिस के लिए कर सकते हो, मीडियन, क्वार्टाइल्स, डेसाइल्स, परसेंटाइल्स के लिए। एंड बाद में नेक्स्ट हम जो देखने वाले हैं वो है मोड वाला सेक्शन, जो कि नेक्स्ट लेक्चर में ऑब्जर्व करेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक का काम रखेंगे इस लेक्चर में, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन था ये। जय माता जी, thank you and take care.
Please like, subscribe, share and press bell icon for notification. Thank you.